हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ soyabean की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सी सब्ज़ी। इसे कई जगह पे सोया बड़ी या soya chunks भी बोलते हैं। बहुत आसान तरीके से आज मैं इसे बनाना बताऊंगी। जिसे ये नहीं पसंद ना वो भी उंगलियां चाट चाट के खाएंगे, इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैंने उसके लिए ले लिया है 1 कप soyabean. ठीक है, अगर ग्राम में देखेंगे तो ये 60 ग्राम है। अब मैंने इस कटोरे में ले लिया है गर्म पानी, ये उबलता हुआ होना चाहिए। ठीक है, जैसे ही गर्म पानी हम इसमें डाल देंगे उसके बाद हम डाल देंगे इसमें हमारी सारी soyabean. ठीक है, ताकि जो soyabean है हमारी वो बढ़िया से गल जाए, बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो इस तरह से दोस्तों हमें चम्मच से उसे दबा देना है क्योंकि ये ऊपर रह जाती है। तो इस तरह से हम पूरा दबा देंगे। उसके बाद हम इसे ढक के रख देंगे 5 मिनट के लिए ताकि ये बढ़िया से फूल जाए। और यहाँ दोस्तों 5 मिनट हो गए हैं। आप देख सकते हैं हमारी जो सोया बड़ी है वो फूल के थोड़ी सी बड़ी भी हो गई है और इसके अंदर पूरा पानी भर गया है। तो अब हमें इसको बढ़िया से छान लेना है। तो मैंने यहाँ पे एक स्टैनर ले लिया है, उसके ऊपर मैं पूरा इसे छान लेती हूँ क्योंकि हमें इसका पानी अब अलग कर देना है। ठीक है, आप चाहें ना तो दोस्तों गैस पर भी इसे 2 मिनट के लिए उबाल सकते हैं अगर आपको ज़्यादा ही जल्दी हो तो। बस जैसे ही पानी इसका निकल जाएगा ना, अब इसके अंदर भी पानी भरा हुआ होता है, तो इसके लिए हमें इस तरह से इसे स्क्वीज़ कर देना है। देखिए इस तरह से हम दबा के इसका सारा जो एक्स्ट्रा पानी है ना वो निकाल देंगे, नहीं तो हमारा कुकिंग टाइम सब्ज़ी का ज़्यादा हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से जितना भी एक्स्ट्रा पानी होगा उसे इस तरह से दबाते हुए हमें निकाल देना है। आपने देखा कितना पानी निकला है ना इसमें। तो इस तरह से हम इसे साइड वाले बाउल में रख लेते हैं। और यहाँ आप देख सकते हैं दोस्तों मैंने सारे soya chunks को इस तरह से पानी में से निकाल लिया है।
चलिए दोस्तों कुछ मसाले भी ऐड कर लेते हैं। तो मैं इसमें ले रही हूँ आधी चम्मच धनिया पाउडर, 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर और आधी छोटी चम्मच नमक। नमक दोस्तों हम आगे भी डालने वाले हैं तो उसको ध्यान में रखते ही डालिएगा। आधी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और साथ में 2 चम्मच बेसन। तो दोस्तों ये मैंने बारीक वाला बेसन लिया हुआ है, ठीक है, मोटा बेसन हमें इसमें नहीं लेना है। बेसन डालने के बाद बढ़िया से हम इसमें मिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों हमें बिल्कुल भी इसमें एक्स्ट्रा पानी मिलाने की ज़रूरत नहीं है। आप अभी देखेंगे कि इस तरह से बेसन सूखा सूखा लग रहा है, लेकिन जैसे जैसे आप इसे मिक्स करते जाएंगे ना वैसे आप देखेंगे कि soyabean में बढ़िया से हमारा बेसन है वो कोट होना स्टार्ट हो गया है। इस तरह से हमने इसमें बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं किया है दोस्तों। जैसे जैसे आप मिक्स करते जाएंगे ना वैसे ही बेसन अपने आप गीला होता जाएगा। ठीक है, और यहाँ हम रेस्ट पे रख देते हैं इसको 5 मिनट के लिए। और यहाँ दोस्तों 5 मिनट हो गए हैं। इस तरह से रेस्ट पे रखने से दोस्तों क्या हो जाता है कि सभी जो हमने मसाले डाले हैं ना वो बढ़िया से बाइंड हो जाते हैं हमारे soya chunks के अंदर। और आप देख सकते हैं बिल्कुल भी सूखा बेसन इसमें नहीं बचा है। तो चलिए इसे एक बार और हम मिक्स कर लेते हैं बढ़िया से और चलते हैं आगे की प्रोसेस पर। तो एक कढ़ाई में दोस्तों मैंने यहाँ पे 2 चम्मच तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। जैसे वो अच्छे से गर्म हो जाएगा इसमें हम डाल देंगे हमारे soya chunks.
ठीक है, ताकि बढ़िया से इसके मसाले हैं वो पक जाए। हमने इसमें कच्चा बेसन डाला था, वो भी बढ़िया से इसमें पक जाएगा और इसका टेस्ट है ना वो डबल हो जाएगा। तो दोस्तों एक बार आप मेरे तरीके से ज़रूर बना के देखिएगा, ये सब्ज़ी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। 5 से 6 मिनट लगेंगे आपको इस तरह से इसे लगातार चलाते रहना है। लो फ्लेम पर चलाना है दोस्तों, हाई फ्लेम पे नहीं चलाएंगे, नहीं तो बेसन अंदर से कच्चा रह जाएगा और बाहर से soya chunks इस तरह से सूख जाएंगे। तो आप देख सकते हैं 5 से 6 मिनट में बेसन बढ़िया से इस पर कोट हो गया है और बढ़िया से पक गया है। जो तेल हमने इसमें डाला था वो पूरी तरह से गायब हो गया है। तो बस दोस्तों अब हमें गैस की फ्लेम को ऑफ कर देना है और इसे साइड में रख देना है। तो यहाँ मैंने दोस्तों दूसरी कढ़ाई में 2 चम्मच तेल गर्म होने के लिए वापस से रख दिया था। जैसे ही दोस्तों तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा, इसमें मैं डाल रही हूँ आधी चम्मच जीरा, एक तेज़पत्ता और साथ में एक लाल मिर्च जिसे मैंने इस तरह से हाथ से तोड़कर डाल दिया है। और उसके बाद मैं यहाँ डाल रही हूँ 2 मीडियम साइज़ प्याज जिसे मैंने इस तरह से बारीक कट कर लिया था। आप चाहें तो इसे मिक्सी में भी चला सकते हैं, ठीक है, लेकिन बिल्कुल बारीक रखना है आपको, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। मीडियम टू लो फ्लेम पे ही इसे भुनिएगा, क्योंकि हाई फ्लेम पे अगर आपने भुना ना तो वो जल्दी से लाल हो जाएगा और फिर प्याज का बढ़िया सा टेस्ट नहीं आ पाएगा, ठीक है। इसलिए लो फ्लेम पे इस तरह से जब तक गोल्डन ब्राउन कलर नहीं आ जाता तब तक आपको प्याज को भुनते रहना है। और जैसे ही इस तरह से हो जाए उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे एक टमाटर जिसे मैंने बारीक सा किस लिया है, आप देख सकते हैं। आप चाहें तो इसे भी मिक्सी में बारीक सा पेस्ट बना सकते हैं, ठीक है दोस्तों। अब हमें लगातार इसे चलाते रहना है मीडियम टू लो फ्लेम पे जब तक कि टमाटर का पूरी तरह से पानी सूख नहीं जाता। और जैसे ही आप देखेंगे इस तरह से टमाटर का पूरा पानी सूख गया है तो अब हम डाल देंगे इसमें 1 चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट जिसे मैंने कूट कर डाला है। और उसी के साथ मैं यहाँ पे ले रही हूँ 2 हरी मिर्च। तो दोस्तों मेरी एक हरी मिर्च ना लाल हो गई थी तो वो भी मैंने कट करके इसी में डाल दी है, ठीक है। और अब बढ़िया से हमें इसको चलाते रहना है। 2 मिनट में हमारी लहसुन अदरक भी बढ़िया से पक जाएंगे
और बढ़िया सी खुशबू आना भी स्टार्ट हो जाएगी। तो दोस्तों जैसे ही अदरक और लहसुन की इस तरह से धीमे धीमे खुशबू आने लगे तो बस अब हम डाल देंगे इसमें सूखे मसाले। तो सूखे मसाले में मैं यहाँ डाल रही हूँ 1.5 चम्मच यानी कि 1 और आधी चम्मच धनिया पाउडर, 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर, 1 छोटी चम्मच मैं यहाँ पर डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा पानी, ठीक है। तो दोस्तों पानी डालने के बाद बढ़िया से हमें इसको मिक्स कर लेना है। और यहाँ हम जैसे ही मिक्स करेंगे ना तो आप देखेंगे कि ये थोड़ा सा टाइट हो गया है हमारा मसाला। तो अगर दोस्तों हमने इतना टाइट रखा तो हमारा जो मसाला है वो भुनने में जल जाएगा, ठीक है। इसलिए हम थोड़ा सा और पानी डाल देंगे और बढ़िया से मिक्स कर लेंगे।
तो इस तरह से दोस्तों हमारी जो ग्रेवी है उसमें इतना पानी तो होना चाहिए ताकि हमारे जो मसाले हैं वो सही से भुन जाए। अगर हम कम पानी डालेंगे ना तो वो नीचे से चिपक जाएगी और जो ग्रेवी है वो जल जाएगी। तो इस तरह से एक बार मिक्स कर दीजिएगा और अब हमें ढक के रख देना है लो फ्लेम पे 5 मिनट के लिए।
और यहाँ दोस्तों 5 मिनट हो गए हैं, आप देख सकते हैं साइड से कैसे तेल ऊपर आ गया है। तो बढ़िया से हमारी जो ग्रेवी है ना पक गई है। ढक के पकाने से दोस्तों एक तो टाइम भी कम लगता है, साथ में बहुत ही बढ़िया सी पक जाती है हमारी ग्रेवी। तो इस तरह से आप देख सकते हैं हमारी जो ग्रेवी है एकदम बन के तैयार हो गई है। तो एक बार वापस से हम इसे मिक्स कर देते हैं। अगर टमाटर के चंक्स कहीं बड़े हो ना तो आप जैसे वीडियो में देख सकते हैं इस तरह से उसे दबा भी सकते हैं ताकि वो बढ़िया से मैश हो जाए। और मैश करने के बाद वापस से आप मिक्स कर दीजिएगा, ठीक है। अब मैं यहाँ डाल रही हूँ 1 छोटी चम्मच नमक। नमक दोस्तों मैंने यहाँ पे soyabean में भी डाला था, इसीलिए मैंने आधी चम्मच डाला है, ठीक है। और यहाँ मैं डाल रही हूँ 1 कप पानी। पानी डाल के दोस्तों बढ़िया से हम इसे मिक्स कर देंगे। तो दोस्तों मैं यहाँ पे soya chunks मसाला बना रही हूँ, यानी कि थोड़ी सी सूखी सब्ज़ी बना रही हूँ। अगर आपको ये सब्ज़ी थोड़ी सी गीली चाहिए तो आप 2 कप पानी डाल दीजिएगा। और जैसे ही इस तरह से पानी डालने के बाद उबाल आ जाएगा ना, हमें 2 मिनट के लिए इसे मीडियम फ्लेम पे ही रखना है, ठीक है, ताकि जो हमारा मसाला है वो बढ़िया से गाढ़ा हो जाए। आप देख सकते हैं इस तरह से जैसे ही गाढ़ा हो जाएगा ना 2 मिनट बाद, अब हम डाल देंगे इसमें हमारे सोया बड़ी जो हमने ऑलरेडी तल के रखे हुए थे। और बस इसे डालने के बाद बढ़िया से हम मिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल यानी कि Renu Recipes चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और ये बिल्कुल फ्री है ताकि आने वाले मेरे सारे वीडियो दोस्तों आप तक आसानी से पहुंच जाए। और यहाँ दोस्तों मैंने बढ़िया से उसे मिक्स कर दिया है। और अब मैं डाल रही हूँ इसमें 1 चम्मच कसूरी मेथी। बहुत बढ़िया टेस्ट करती है इसमें, ज़रूर डालिएगा। उसे भी दोस्तों हमें मिक्स कर देना है। और जैसे ही ये बढ़िया से मिक्स हो जाएगी तो अब हमें इसे ढक के रख देना है 5 मिनट के लिए लो फ्लेम पे। और ये देखिए 5 मिनट बाद बढ़िया से हमारी soya chunks मसाला सब्ज़ी रेडी हो गई है। अगर दोस्तों आपको थोड़ी सी गीली ग्रेवी चाहिए तो आप 2 कप पानी डाल दीजिएगा, मैं आगे भी मेंशन कर चुकी हूँ, ठीक है। लेकिन हमें आज इस तरह से सूखी सब्ज़ी यानी कि मसालेदार सब्ज़ी बनाना था, इसीलिए मैंने उसका पूरा पानी सुखा दिया है। अब मैं यहाँ लास्ट में डाल रही हूँ 2 चुटकी गरम मसाला और थोड़ा सा हरा धनिया। गैस की फ्लेम दोस्तों हम ऑफ कर देंगे, ठीक है। उसके बाद ही ये दोनों चीज़ डालेंगे। तो वापस से हमें इसको मिक्स कर देना है। लास्ट में गरम मसाला डालने से दोस्तों ये फ़ायदा हो जाता है कि एक तो सब्ज़ी में खुशबू बहुत बढ़िया आती है और साथ में टेस्ट भी बढ़ जाता है।
यहाँ हमें ढक के रख देना है इसे 1 मिनट के लिए। और दोस्तों 1 मिनट हो गए हैं और वाओ, बहुत ही बढ़िया सी खुशबू आ रही है। और ये हमारी soya chunks की बहुत ही मसालेदार सब्ज़ी बनके रेडी हो गई है। आप भी इसे घर पे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और जब भी ट्राई करें ना दोस्तों तो मेरे साथ फीडबैक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय श्री श्याम।